दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं उर्मिलेश। दुनिया भर में जितनी डेमोक्रेसीज हैं, जहां भी लोकतंत्र है, कहां हमने ऐसा सुना है कि वहां जो शासन करने वाली पॉलिटिकल पार्टी है, उसके जो आनुषंगिक संगठन हैं, उसके जो सहयोगी और मित्र संस्थाएं हैं, वो स्वयं ही समाज में अराजकता पैदा करना शुरू कर दें, वो स्वयं ही बायकॉट ब्रिगेड बन जाएं। कहां ऐसा सुना गया है? जो शासन में आता है, जिसको जनता जनादेश देती है, उसकी सर्वोच्च प्राथमिकता होती है कि वो शांति व्यवस्था तो रखे ही, नई-नई जनता के लिए योजनाएं दे, कानून व्यवस्था बेहतर रखे और समाज के लिए, जनता की प्रगति और विकास के लिए काम करे। हमने विपक्षी दलों को लोकतंत्र में शासन के कुछ कदमों, फैसलों के बहिष्कार का आह्वान तो सुना है। हमने आंदोलनों के क्रम में देखा है कि विपक्षी दल किस तरह से बायकॉट का काल देते हैं, विरोध प्रदर्शन करते हैं। लेकिन आप सत्ता पक्ष ही जब उतर जाए सड़क पर और ये कहना शुरू कर दे अपने तमाम संगठनों के साथ, यहां तक कि बड़े-बड़े मंत्री भी आह्वान करें कि हम ये नहीं करने देंगे, हम वो नहीं करने देंगे, हम बहिष्कार करा देंगे, हम बायकॉट करा देंगे, हम अपने राज्य में ये काम नहीं होने देंगे, तो क्या होगा? जी हां, आप समझ रहे हैं, मेरा इशारा शाहरुख खान और deepika padukone की जो फिल्म है, जो अभी रिलीज नहीं हुई है, जिसे अभी उन लोगों ने देखा भी नहीं है जो इसके बहिष्कार की अभी से अपील कर रहे हैं, ये फिल्म है pathaan, और इससे उनकी नाराजगी एक कलर को लेकर है, एक रंग को लेकर है, जो deepika padukone ने डांस करते समय पहन रखा है, वो भी कुछ सेकंड के लिए बताया जाता है। मैंने भी फिल्म नहीं देखी है, फिल्म कैसे कोई देखेगा, अभी तो रिलीज नहीं हुई है। लेकिन जो उसका पोस्टर आया है उसमें कुछ देर के लिए, कुछ सेकंड्स के लिए संभवतः वो सीन आता है। इस पर वो इतनी नाराजगी हो गई है कि मंत्री, राज्यों के सांसद, पॉलिटिकल पार्टी के नेता, शासन की, वो कहे जा रहे हैं कि हम इस फिल्म को चलने नहीं देंगे, इसको रिलीज करना नहीं, इसको नहीं होने देगा, रिलीज हो गई तो सिनेमा हॉलों में नहीं चलने देंगे अपने राज्य में, इस तरह की बातें की कर रहे हैं।
शासन में बैठी पार्टी का ऐसा आचरण संभवतः पूरी दुनिया में शायद शायद अपने देश में ही देखा जा रहा है। और यह पहली बार नहीं है दोस्तों, पिछले आठ सालों में, पिछले आठ नौ सालों में, साढ़े आठ सालों में देखा गया कि अनेक बार ऐसा हुआ है। और 2017-18 में तो भयानक हुआ था। पद्मावत फिल्म संजय लीला भंसाली की फिल्म थी, संजोग बस उसमें भी deepika padukone थी, रणबीर थे और शाहिद थे, शाहिद कपूर। इन लोगों की फिल्म के खिलाफ, उसके विरुद्ध इतना अभियान चलाया गया कि कई प्रदेशों में लॉ एंड ऑर्डर का बड़ा मसला उठ गया वो। और एक खास पॉलिटिकल पार्टी ने जो शासन में है देश के, केंद्र के, उसके लोगों ने विभिन्न जातियों, विभिन्न समुदायों के आक्रोश को एप्रोप्रिएट करके और राजनीतिक फायदा उठाने की कोशिश की। तो शासन में बैठी हुई पार्टी क्या ऐसा काम करती है? और दोस्तों आपको याद दिलाऊं, ये बहुत महत्वपूर्ण घटना है, उल्लेखनीय बात है आज के लिए भी। जब पठान फिल्म को लेकर ऐसी ही धमकियां, ऐसी ही चेतावनी दी जा रही है कि 2018 के जनवरी महीने में देश की सुप्रीम कोर्ट पद्मावत के मामले में बैठी, उस जो बेंच बैठी, उस बेंच ने चार राज्यों को, चार राज्यों को बाकायदे कहा कि आपका फैसला इस फिल्म की स्क्रीनिंग को रोकने का गलत है। और जहां तक मुझे याद आ रहा है और मैंने जो देखा है कि 2018 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने चार राज्यों के शासन की आलोचना करते हुए इन चार राज्यों में फिल्म के बैन को सस्पेंड कर दिया, यानी बैन को उठा दिया। और इस पर कहा गया कि लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने की जिम्मेदारी शासन की है, शासन के लोग कानून व्यवस्था को मेंटेन करने के लिए हैं। लेकिन 2018 के इस जजमेंट के बाद भी बिल्कुल इसी तरह का यही परिस्थितियां जो अभी शायद और विकराल हो सकती हैं, अगर केंद्र में बैठे, राज्यों में बैठे जो शासक हमारे हैं, अगर उन्होंने इस पर गंभीरतापूर्वक विचार नहीं किया और अपनी पार्टी के, अपने आनुषंगिक संगठनों के आचरण को सुधारने की कोशिश नहीं की, तो मैं समझता हूं कि वही स्थिति फिर पैदा होने वाली है। मैं नहीं जानता कि मामला कहाँ जाएगा, कोर्ट में जाएगा या जनता की अदालत में जाएगा या सरकार स्वयं ही इस मामले को रिजॉल्व कर लेगी। लेकिन 2018 के सुप्रीम कोर्ट के फैसले को एक तरह से नजरअंदाज करते हुए कई राज्यों के बड़े नेता, मंत्री जो शासन में हैं, वो खुलेआम बयान दे रहे हैं। मैं नाम लेकर कहना चाहूंगा दोस्तों, नरोत्तम मिश्रा, मध्य प्रदेश के गृह मंत्री खुलेआम बयान दे रहे हैं, खुलेआम बयान दे रहे हैं। इसके अलावा भोपाल से भारतीय जनता पार्टी की जो सांसद हैं प्रज्ञा सिंह ठाकुर, उनकी भाषा टेलीविजन चैनलों पर, वेबसाइटों पर, यूट्यूब चैनलों पर अगर आप सुन लें तो आप आश्चर्य करेंगे कि किस धमकी और हिंसा की कार्रवाई की चेतावनी देती हुई उनकी टिप्पणी है। जी हां, हिंसा की कार्रवाई, हिंसक कार्रवाई की एक तरह से चेतावनी है। तो मैं समझता हूं कि ये तो मैंने दो उदाहरण केवल दिए क्योंकि ये ऑन रिकॉर्ड हैं, इनको कोई डिनाई नहीं कर सकता। लेकिन ऐसे असंख्य लोग हैं, असंख्य नेता हैं, जिला जिला, कस्बे कस्बे, जहां पर खुलेआम पठान फिल्म के खिलाफ जो रिलीज तक नहीं हुई, जिसको, जिसके कंटेंट को लोगों ने जाना नहीं है, जिसके प्रदर्शन के बारे में, जिसकी प्रस्तुति के बारे में कुछ भी किसी को नहीं मालूम है, उसके बारे में इतनी धमकियां अभी से दी जा रही हैं। क्यों? क्योंकि शाहरुख खान से उनको नफरत है, उनको चिढ़ है कि शाहरुख खान क्यों फिल्म जगत में अपनी धाक जमाए रखेंगे, वो दर्शकों के प्रिय पात्र क्यों बने रहेंगे। आमिर खान से चिढ़ है। लाल सिंह चड्ढा फिल्म जब आई, क्या हंगामा मचाया गया। एक अच्छी फिल्म के बारे में, मैं कोई फिल्म समीक्षक नहीं हूं, लेकिन जो गंभीर फिल्म समीक्षक हैं उन्होंने इस फिल्म को अच्छी फिल्म माना था। लाल सिंह चड्ढा पर भी तमाम तरह के आरोप लगाए गए, भयानक हंगामा किया गया। आमिर खान की फिल्म वो थी। और कई ऐसे मेजॉरिटी कम्युनिटी से आने वाले भी फिल्म निर्देशक हैं, फिल्म निर्माता हैं, एक्टर हैं, जो मौजूदा जो निज़ाम हमारा है, जो मौजूदा शासक दल है, उसकी विचारधारा से असहमत हैं, कभी-कभी उसकी आलोचना भी कर देते हैं। बहुत सारे ऐसे कलाकार हैं, उसमें नाम भी आप ले सकते हैं। तो ये जो कलाकार हैं, जैसे स्वरा भास्कर है या deepika padukone है, तो इन लोगों की फिल्म जैसे ही आती है झपट्टा मार लेता है ये पूरा का पूरा जो ब्रिगेड है, आई मीन बायकॉट ब्रिगेड, कि हम इनकी फिल्म नहीं चलने देंगे। अरे भाई, ये क्या मतलब है? ये क्या मतलब है? आप शासन में हैं, आप अपनी बेहतर नीतियों से, अपने बेहतर फैसलों से लोगों को प्रभावित करने के लिए आपके पास संभावनाएं हैं, आप क्यों नहीं उन संभावनाओं का इस्तेमाल कर रहे हैं? आप तोड़फोड़, बहिष्कार और हिंसा की स्थिति पैदा करने के लिए क्यों लोगों को भड़का रहे हैं? मुझे लगता है कि यह बहुत गंभीर घटना है।
कुछ लोगों को निशाना बनाना, और यही नहीं कि केवल आप उन पर व्यक्तिगत निशाना साध रहे हैं, उनके संपूर्ण बिजनेस कारोबार को भी नष्ट करने का अभियान चला रहे हैं। और दोस्तों, अगर प्रज्ञा सिंह ठाकुर, भारतीय जनता पार्टी की सांसद, उनके बयान को अगर आप देखें तो उनके बयान में साफ संकेत है कि ऐसे लोगों के कारोबार को हम नहीं चलने देंगे। मतलब यही कहने का इरादा है, यही कहने का उनका निहितार्थ है। तो जैसे एक दौर में हमने देखा है कि बहुत जगह तमाम तरह की हिंसक और कम्युनल घटनाओं से लोगों के कारोबार छिन जाते थे, जहां मजदूरी करते थे लोग, जहां छोटा-मोटा उपक्रम चलाते थे लोग, उनके सब कारोबार छिन जाते थे। वही हाल आज है कि बड़े लोग जो बड़े कारोबार में हैं, फिल्म निर्माण में करोड़ों की संपत्ति लगती है, करोड़ों का निवेश होता है, उस कारोबार को ही चौपट करने का ये इरादा क्या मतलब है इसका? क्या ये राष्ट्रीय संपत्ति का एक तरह से अविनाश नहीं है? क्या राष्ट्रीय क्षति को, राष्ट्रीय संपत्ति एक क्षति इसमें नहीं हो रही है? और भारत की छवि किस तरह की बना रहे हैं आप पूरी दुनिया में? पूरी दुनिया में इस देश की छवि कैसी बनाई जा रही है कि एक देश जहां शासक दल के लोग ही फिल्मों का बायकॉट करा रहे हैं, ये बायकॉट ब्रिगेड कहां से आई है, क्यों आई है? वह भी तब जब इसके बड़े नेता शासन में हैं, चाहे राज्यों में हैं, चाहे केंद्र में हो। पद्मावत के समय यही हुआ कि चार राज्यों ने बैन किया था अलग-अलग कारणों से, और वे राज्य जो थे उसमें तीन तो भारतीय जनता पार्टी शासित राज्य थे और एक जो है राजस्थान था, जहां पर आ, विरोध करने वालों की जो सामुदायिक उपस्थिति है या सामुदायिक जो प्रभाव का जो सामुदायिक प्रभाव है बहुत ज़्यादा बताया गया। और राज्य थे जैसे मध्य प्रदेश था, जहां तक मुझे याद आ रहा है, यस मध्य प्रदेश था, गुजरात था, हरियाणा था। तो दोस्तों ये जो स्थितियां हैं मैं समझता हूं कि बहुत खतरनाक हैं। और तो राजनीति में भी वही स्थिति निशानदेही है, निशाना बनाना। अब जैसे हाल के दिनों में राहुल गांधी सबसे आसान निशाना बन जाते हैं, क्यों? क्योंकि राहुल गांधी उनके पूरे के पूरे एक, एक राजनीतिक दर्शन को चुनौती दे रहे होते हैं। वो कंप्रोमाइज कम से कम फिलॉसफी और पॉलिटिकल आधार पर नहीं करते हैं। मैं ये नहीं कहता कि कांग्रेस पार्टी या राहुल गांधी की कमियां नहीं हैं, बहुत सारी कमियां हैं, बहुत सारे उनके फेल्योर्स हैं, बहुत सारे अतीत में उन्होंने ब्लंडर्स किए हैं और समय-समय पर हम जैसे लोग उनकी एक पत्रकार के तौर पे आलोचना भी उसकी करते रहते हैं। लेकिन यह सच है कि पूरे के पूरे एक जो सांप्रदायिक धारा है अपने देश में, उसकी एक मुखर आलोचना करने में राहुल गांधी काफी आगे हैं और यही कारण है कि वो भी निशाना बन जाते हैं।
तो मुझे ऐसा लगता है दोस्तों कि ये जो पूरा का पूरा जो ये बाखेड़ा खड़ा किया गया है, खासकर अभी रंग को लेकर, कि भाई deepika padukone ने ऐसा रंग क्यों पहन लिया है, ऐसे ऐसे कपड़े का इस्तेमाल क्यों किया है, ये फिजूल का है। ये रंग न जाने कितनी फिल्मों में, न जाने कितने वीडियोस में उन लोगों ने, उन लोगों ने फिल्माया है। उनके, उनकी फिल्मों या उनके यूट्यूब उन, उनका यूट्यूब पर जो आ, हमने कई ऐसे लोगों के कार्यक्रम देखे जो फिल्मों से लिए गए थे, जिनमें इस रंग का इस्तेमाल नायक या नायिका ने किया है, और वो भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं कई उसमें। हम नाम लेकर भी आपके सामने ये बात कह सकते हैं, क्योंकि इसका तो सबूत है, ठोस सबूत है। वहां कोई आपत्ति नहीं है कि आपके लोग, जिनमें कुछ तो सांसद अब बन गए हैं, वो जिन फिल्मों में भोजपुरी की या अन्य हिंदी की फिल्मों में काम किए, वहां अगर बाई चांस उसी तरह के कलर का उपयोग हुआ है, और कलर किसका है, कलर पर किसकी मिल्कियत है, किसी रंग पर किसी का कॉपीराइट कैसे चल सकता है? रंग तो प्रकृति के हैं, नेचर के हैं। उन रंगों को राजनीति से जोड़ना या धर्म से जोड़ना, I mean, ये हास्यास्पद है, बिल्कुल फिजूल है। कोई भी रंग हो, कोई कपड़ा किसी रंग का पहनता है, इससे क्या फर्क पड़ता है? लेकिन रंग को इश्यू बनाना, और वो भी तब जब वो व्यक्ति पहने जिसको आप नापसंद करते हैं, आपका अपना व्यक्ति पहनकर डांस करे तो कोई दिक्कत नहीं है। ये कमाल का विरोधाभास है। इससे ज्यादा हास्यास्पद और क्या हो सकता है? deepika padukone आपके निशाने पर इसलिए हैं कि वो कुछ साल पहले जब जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में छात्रों पर हमले हुए थे, छात्रों के प्रतिरोध संघर्ष में deepika padukone एक साइलेंट, एक खामोश गवाह की तरह, जैसे होता है कि वहां जाकर वो स्वयं केवल खड़ी हो गई थी। उन्होंने न तो भाषण किया था, न तो किसी तरह का नारा लगाया था, बस वो चुपचाप वहां खड़ी हो गई थी। लेकिन उनकी खामोश उपस्थिति, उनकी खामोश मौजूदगी भी कुछ राजनीतिक दलों को चुभ गई, क्योंकि ये चाहते हैं कि कोई किरदार, कोई बड़ा कलाकार, कोई बुद्धिजीवी असहमति में आवाज न उठाए। ये खामोश करना चाहते हैं सबको। लेकिन अब कोई खामोश नहीं हो रहा है। amitabh bachhan जो हाल तक सत्ता पक्ष के साथ आइडेंटिफाइड थे, वो स्वयं कोलकाता के फिल्म फेस्टिवल में उन्होंने फिल्म फेयर फिल्म का उत्सव उत्सव हो रहा था, फिल्म फिल्म फेस्टिवल, वहाँ पर उन्होंने जब भाषण किया उसमें अभिव्यक्ति की आज़ादी का प्रश्न उन्होंने उठा दिया। मुझे लगता है कि आ, शायद स्थितियां इतनी खराब हो रही हैं कि लोगों को लग रहा है कि सर के ऊपर पानी चढ़ने लगा है। तो दोस्तों, आज इतनी ही बात, लेकिन ये साधारण बात नहीं है, चिंतित करने वाली बात है हमारे समाज को, जहां इतनी विविधता रही है, जहां इतनी स्वतंत्रता कम से कम रही है कि लोग अपनी बात कहें, अपनी बात को सुनाने की कोशिश करें। लोगों पर निर्भर करता है कि वो किसी की बात माने या उसको रिजेक्ट करें। अगर फिल्म आपको अच्छी नहीं लग रही है, फिल्म को स्क्रीन उसको उसको पर्दे पर जाने दीजिए, लोग उसको खारिज कर देंगे, नहीं पसंद करेंगे। कोई किताब आपको नहीं पसंद आ रही है, उसको आप बैन कर देते हैं। किसी किताब पर पुरस्कार की घोषणा हो जाती है, पुरस्कार की घोषणा के बाद आप उसको कैंसिल कर देते हैं। I mean, ये क्या तरीका है, ये क्या मामला है, क्या शासन ऐसे चलाया जाता है? तो दोस्तों, आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।